हालो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चानल आज मैं आप लोगो हमलग पुजा में शब्तोमी के दिन जहां गये थे चलिये उधर से आपको घुमा के लाते हैं हमलग उज़े में गये थे जानाई रोड ये हुगली डिस्टिक में है जानाई में मेरे पापा लोग का पुराना बाला घर है उधर 3400 साल का पुराना दुर्गा पुजा होता है इसलिए हर साल हम लोग एक दिन पुजा में जानाई जाते हैं सब्तोमी के दिन हम सब मिलके पुरा फामिली मिलके गये थे अभी हम लोग जा रहा है, कोना एक्सप्रेस होए होके डानकुनी के तरफ हम लोग आगे बर रहा है कलकता में बहुत बारिश हो रहा है एकदम जोर जोर से बारिश हो रहा है साथ में बहुत मेक का गरजन हो रहा है लेकिन तब भी अच्छा लग रहा है क्योंकि जो पंड़ा में अभी चल रहा है उस पंड़ा के मिक में तो कहीं जाना आना सब बंध हो गया है हम लोग का इसलिए पुजा के दिन सुभे सुभे अच्छा से फ्रेश होके थोड़ा दूर जा रहा है बहुत अच्छा लग रहा है वो इदर बहुत ही खराब है अभी हम लोग जा रहा है डानकुनी के तरफ डानकुनी से हम लोग अभी लेप्ट ले लिया इसको चंड़ी तलब होलते हैं इधर से सीधा हम लोग जाएंगे जानाई पहले इधर रेल गेट होता था तो रेल गेट कॉस्ट करने में मतलब बहुत टाइम लग जाता था अभी उतना टाइम नहीं लगता है क्योंकि फ्लाई ओवर बन गया है इसलिए अभी टाइम थोड़ा कम लगता है लेकिन ओ रेल गेट बंद होना खोलना ओभी एक मजा का बात होता था तब हम लोग हर सल एक पर तो जनाई आते हैं बहुत ही कॉंचेस्ट है यह रोड क्योंकि रास्ता तो बड़ा नहीं है लेकिन दुकान मकान सब बहुत कुछ बढ़ गया है हम लोग अभी राइट टल लेके चल रहे हैं जनाई के तरफ जिदर हम लोग का घर है पुजा का जो ठाकूर दालन मोलते हैं उधर ही हम लोग जा रहे हैं जनाई जाते वक्त हम लोग को शरुष्षती नदी मिलता है लेकिन ओ अभी नदी नहीं है नाला बन चुका है यह हम लोग पहुंच गए जनाई बजार पहले इधर बाहरी रस्ते में सब बजार बैटा था अभी सुपर मार्केट टैप का बना के बजार को उधर शिप्ट कर दिया है तब भी आभी भी साइकल बाइक बहुत हच पच है एक्दम हम लोग इधर थोड़े देर क्योंकि हम लोग का पुजा के लिए स्वीट्स लेना है जनाई का दो फेमस स्वीट्स होता है एक है मोनोहरा और एक है निकोते तो हर साली हम लोग खाते हैं स्वीट्स जनाई का एक बार तो अभी हम लोग स्वीट्स लेके फिर स्टार्ट कर रहे है घर के तरफ तरफ जोटा सा रोड है कि बहुत पुराना जागा है जनाई बहुत पुराना जागा है मेरे पापा का जो ग्रैन फादर है उनके समय से वो लोग जनाई में रहते थे इधर पहले हाम लोग का घर भी था अभी नहीं है बहुत सुन्दर डेकोरेशन हुआ है लेकिन अच्छा लगता है हम लोग पहुँच गए हम लोगे घर के तरफ यह घर के सामने और एक पुजा हो रहा है पहुच गए हम लोगे ठाकु दालान पे बहुत ही पूराना है घर यह ठाकु दालान शारे 300 साल का पुराना पुजा भी है देखके लग रहा होगा अप लोगों को और यह है अम लोग का मा माधूरगा चोटा सा मूर्ती होता है लेकिन बहुत सुन्दर होता है दाक भी रेड़ी हो गया है पूजा चल रहा है अभी यह पूराना बारी का मा है हमनों का माधूरगा हर साल आते हैं बेटा बेटी सब को लेके लिकिन इस साल तो इतना सब उल्टा पूल्टा चल रहा है तब भी माँ आये है यह घर का ही फूल है पूरा और यह पूरूत है इसका एज है 97 यह यह है पुराना बारी माँ यह हमनों का एक सोना का काली मुड़ती है यह है ठाकुर्दालान इसके बाद पूरा बोग से भर जाएगा जो सोना का काली दिखाया ओह हमनों का रेगुलर पूजा होता है इधर आने के बाद एक नाश्टल्जिक फिलिंग्स आता है सब के साथ बात करके यह एक पूजा का स्टाइल है इसलिए हम एड़ किये यह है बोली का जैगा कुछ दिर बाद ही एक काट लगेगा और उधर बोली होगा अभी काम हो गया है बोली यह है शिवली तॉला बहुत देर हम इधर रहे पूजा देखे बहुत अच्छा लगा सब के साथ बात किये मिले मा को दर्शन करके फिर आएंगे बोलके वापस जाने का टाइम हो गया है यह है निकुती इस बर मोनोहरा नहीं लाया निकुती लाया यह चाने के बनता है बहुत तेस्टी है आई होप अपनों को अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और शेयर किजिए सब्सक्राइब करतीजिए आई है